अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? Hope so you all are fit and fine. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ Eveline cream का review, जिसमें मैं आपको बताऊंगी इसके यूजेस, साइड इफ़ेक्ट्स, प्राइस और अपना पर्सनल एक्सपीरियंस। तो चलें स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो। तो सबसे पहले तो आप लोगों को इसकी पैकिंग दिखाती हूँ। तो कुछ इस तरीके से इसकी पैकिंग होती है, जिसमें है कि ये अंदर से कैसे दिखती है। बाहर से तो आपने देख लिया है कि ये बड़ा प्यारा सा कलर है, वाइट ब्लू और रॉयल ब्लू कलर में जो है इसकी पैकिंग होती है, इसका बॉक्स है। और अंदर से अगर हम लोग देखें तो ये इस तरह के कंटेनर में होती है और ये कंटेनर प्लास्टिक का होता है, ठीक है। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं इसके यूजेस के बारे में। तो Eveline cream की अगर हम बात करें तो इसके स्टार्ट में अगर हम देखते हैं तो लिखा होता है double white plus vitamin C intensively whitening mattifying cream S P F twenty. अच्छा, यहाँ पे सबसे पहले तो जो बात है डबल वाइट, तो जब मैंने यूज़ की तो मुझे ऐसा सच कुछ फील नहीं हुआ कि ये बहुत ज़्यादा चिट्टा गोरा या कोई वाइटनिंग, एक्स्ट्रा वाइटनिंग कॉज करती है फेस पे, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता। मतलब नॉर्मल सी क्रीम है जो आपके फेस पे जो है एक लाइट सा टेक्सचर छोड़ती है। लाइक नॉर्मल डे में अगर हम फेयर एंड लवली यूज़ करते हैं तो सेम लाइक that मुझे इस तरह की फीलिंग्स आई। बाकी जो है इसकी जो अच्छी चीज़ मुझे लगी वो ये है कि समर में जो है हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं, और वो भी ऑयली स्किन, क्योंकि मेरी ऑयली स्किन थी, सो मुझे इसलिए ये कुछ अच्छी लगी जो इसलिए मैं यूज़ भी कर रही हूँ। तो इसमें यह है कि समर में जब हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाती है तो उसमें हमारे लिए ये जो Eveline की double white vitamin C cream है ये बहुत बेस्ट है। ये बहुत बहुत बेस्ट है उन लोगों के लिए जो कि ऑयली स्किन वाले हैं, और वो भी सिर्फ विंटर में इसको यूज़, सॉरी समर में इसको यूज़ करें, विंटर में वो यूज़ ना करें। विंटर में तो ये है कि ये एज सच मॉइस्चराइज़र के तौर पे काम नहीं करती और बहुत ज़्यादा फेस को ड्राई कर देती है, ठीक है। तो उसके अलावा जो है इस पे मेंशन किया हुआ है एस पी एफ ट्वेंटी और साथ ही मेंशन है डे एंड नाइट क्रीम। तो ये डे एंड नाइट में जो है ना, नाइट में हम इसको यूज़ नहीं कर सकते, आप इसको जस्ट डे में यूज़ करें। और डे में भी ये है कि अगर बहुत ज़्यादा आप सनलाइट में जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा धूप है, तो उसमें आप यूज़ नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि इसमें S, S P F twenty है और एस पी एफ ट्वेंटी जो है इतना नहीं है कि आपकी वो इतनी डेंजरस सनरेज से जो है प्रोटेक्ट करे आपकी स्किन को। तो इसको आप घर में ही यूज़ कर सकते हैं और डे में यूज़ करें। वो औरतें जो मोस्टली कुकिंग वगैरह करती हैं, चूल्हे के पास जाती हैं, तो वो इसको यूज़ कर सकती हैं। और नाइट में जो है हम ये यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि इसमें F P F, S P F twenty है। तो एस पी एफ ट्वेंटी जो है ये हमारी मतलब कि जिस भी क्रीम में होता है ये हमारी स्किन के जो पोर्स हैं उनको लार्ज करने में जो है ना मेन रोल प्ले करते हैं। सो इसको नाइट में तो हम यूज़ नहीं कर सकते, डे में आप इसको यूज़ करें, बहुत बेस्ट है डे में, वो भी ऑयली स्किन वालों के लिए, ठीक है। तो उसके अलावा हम बात करते जाएँ अगर इसकी प्राइस की, तो मैंने इसको परचेज़ किया है in 900, but different places पे इसकी डिफरेंट प्राइसेस हो सकती हैं। सो Eveline जो है एक बहुत बड़ा ब्रांड, इंटरनेशनल लेवल का ब्रांड है और इसकी बहुत सी प्रोडक्ट्स हैं और बहुत अच्छी अच्छी प्रोडक्ट्स हैं। लेकिन मैंने जस्ट Eveline की double white plus vitamin C cream use की। सो जो चीज़ मैं यूज़ करती हूँ मैं जस्ट उसी का review आपके साथ शेयर करती हूँ। सो इसलिए मैंने अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर। सो आप इसको यूज़ कर सकते हैं, ऑयली स्किन वाले समर में इसको यूज़ करें, बहुत बेस्ट है। और उसके अलावा बाकी ब्रांड्स की निस्बत जो नॉर्मल रूटीन में हम अगर कोई क्रीम यूज़ करना चाहें तो ये बेस्ट है, उन लोगों के लिए ये क्रीम बेस्ट है। सो मैं भी नॉर्मल डेज़ में नॉर्मल रूटीन में जो है यही क्रीम यूज़ करती हूँ और इसके एज सच कोई साइड इफ़ेक्ट मैंने नहीं देखे, मुझे कोई साइड इफ़ेक्ट इसका नज़र नहीं।